एक इंसान अपने जीवन के 24 साल सोने में निकाल देता है और 11 साल टीवी देखने में, सोशल मीडिया पर समय बरबात करने में और दोस्तों के साथ निकाल देता है बाकी बचे 73 साल जिसमें शुरुवात के 15 साल तक तो स्कूल जाने में, कॉलेघ जाने में और खेलने कूधने में निकल जाते हैं ताश के 52 पत्ते खेल में सबको बराबर बाटे जाते हैं लेकिन जो इस खेल में माहिन होता है वही जीत पाता है वैसे ही दुनिया में सब को 24 घंटे बराबर दिये गए हैं कुछ लोग इनी 24 घंटों में दिन रात एक करके अपने सपने पूरे कर लेते हैं I.A.S. ओफिसर बन जाते हैं साइंटिस बन जाते हैं, बिजनसमेन बन जाते हैं और कुछ लोग इनी 24 घंटों में बस रोते रहते हैं कि उनके पास समय नहीं है रेत चाहे कितने ही कसकर मुट्टी में पकड़ लो, वो हाथ से फिसल ही जाती है ठीक वैसे ही समय भी निकल जाता है जिस समय आप गोजरे हुए वक्त पर अफसोस कर रहे होते हैं, याद रखिए उस समय भी वक्त गोजर ही रहा होता है हम सोचते रह जाते हैं कि जब सही वक्त आएगा तो ये करेंगे जब सही वक्त आएगा तो वो करेंगे लेकिन हम ये बात भूल जाते हैं कि सही वक्त तो कभी आता ही नहीं वक्त केवल जाता है और सही समय कभी खुद से नहीं आता उसे लाना पड़ता है अभी जो समय चल रहा है वही सबसे सर्वस्रेश्ट है अगर तुमने सही समय का इंतिजार किया तो ये समय भी लौट कर कभी नहीं आएगा और रह जाएगा तो सिर्फ अफसोस के काश, काश मैंने उस समय सही मिरने ले लिया होता और एक शुरुवात कर दी होती तो आज शायद जिन्दगी कुछ और ही होती जब जागो तफसा वेरा ये एक मामूली सी कहावत है लेकिन जो इसका मतलब समझ गया उसकी जिन्दगी बदल जाती है किसी ने क्या खूब कहा है वक्त सब को मिलता है जिन्दगी बदलने के लिए लेकिन जिन्दगी फिर नहीं मिलती वक्त बदलने के लिए तो ये अफसोस कैसा, ये घबराट कैसी, आज से अभी से एक शुरुवात करो, अपने सपनों को पूरा करने के लिए तैयार हो जाओ, जैसे गलत चीज में पैसा लगाने से पैसा डूब जाता है, वैसे ही गलत कामों में समय लगाने पर वह इंसान डूब जाता है, चाहे क्ल ही क्या कमी है तुम में, क्या तुम एक मामूली सी जिंदगी काटने के लिए पैदा हुए हो, क्या तुम अफसोस करने के लिए इस दुनिया में आये हो, क्या तुम किसी की उमीद नहीं हो, ये तुम किसी की प्रेणा नहीं बन सकते, रेचीटी से मेहनत करना सीखो, बहुल जिन्दगी के लिए ये दोनों ही बहुत जरूरी है अगर इस वीडियो में कई के बातों से आप सहमत हो तो इसको ज्याता स्यादा शेयर करिए और हमारे इस प्रियास का हिस्से बनिए दोस्तों मैं लाया हूँ खबरी अपर जिन्दगी को बदल देने वाली मोटिवेशनल कह कि और हमारे शेकल मैं लाया हुआए.